आप सभी का स्वागत है हमारे भक्ती चैनल विनोधनी रादे सरगम में पित्र पक्ष में आपके लिए लाए हैं श्रीमत भागवद कीता का अध्याय 14 आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसी बात जो शायदी आपको किसी ने बताई होगी आप जब भी घर में शांती या बच्चों की काम्यावी के लिए किसी भी अन्य समस्य के लिए पंड़जी के पास जाते हैं तो वो आपको सबसे पहले पित्र दोश पताते हैं कि आपके घर में पित्र दोश है पित्र दोश का राज छुपा है श्रीमत भागवत गीता में जी हां, रोज एक बार नियमित रूप से अध्याय 14 को पढ़ने या सुनने मात्र से आपको पित्र दोश से मिल जाती है मुक्ती सभी काम आपके बनने लगते हैं अध्याय 14 को पढ़ने या सुनने के बाद भगवान श्री क्रेश्न के चर्णों में अरपन जरूर करें आईए शुरू करते हैं श्रीमत भागवत गीता का अध्याय नंबर 14 श्री भगवान बोले ज्यानों में भी अती उत्तम उस परम ज्यान को मैं फिर कहूंगा जिसको जानकर सब मुनिजन इस संसार से मुक्त होकर परमसिद्धी को प्राप्थ हो गए हैं इस ज्यान को आश्रेक करके अरथाधारन करके मेरे स्वरूप को प्राप्थ हुए पुरोष श्रिष्टी के आदी में पुने उत्पन नहीं होते और प्रले काल में भी व्याकुल नहीं होते हे अरजुन मेरी महत ब्रह्म रूप मूल प्रकरती संपून भूतों की योनी है अरथात गर्बाधान का स्थान है और मैं उस योनी में चेतन समुदाय गर्ब को स्थापन करता हूँ उस जड़ चेतन के संयोक से सब भूतों की उत्पत्ती होती है हे अर्जुन नाना प्रकार की सब योनियों में जितनी मूर्थिया अर्थात शरीर धारी प्राणी उत्पन होते हैं, प्रकर्थी तो उन सब की गर्ब धारण करने वाली माता है और मैं बीज को स्थापन करने वाला पिता हूं। हे अर्जुन, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण ये प्रकरती से उत्पन तीनो गुणों अविनाशी जीवात्मा को शरीर में बांधते हैं। वे निश्पाप उन तीनो गुणों में सत्वगुण तो निर्मल होने के कारण प्रकाश करने वाला और विकार रहित हैं। प्रमाद आलसे और निद्रा के द्वारा बांता है। कि सत्वगुण भड़ा है। हे अर्जुन रजोगुण के भढ़ने पर लोब, प्रवर्ती, स्वार्त, बुद्धी से कर्मों का सकाम भाव से आरंब, अशान्ती और विश्य भोगों की लालसा ये सब उत्पन होते हैं। हे अर्जुन तमोगुण के भढ़ने पर अंतह करण और इंद्रियों में अप्रकाश, कर्तव्य कर्मों में अप्रवर्ती और प्रमाद, अर्थात, वियर्थ, चेष्टा और निद्रादी, अंतह करण की मोहिनी वृत्तियां ये सब ही उत्पन होते हैं। जब यह मनुश्य सत्वगुण की व्रद्धी में मृत्यू को प्राप्त होता है, तब तो उत्तम कर्म करने वालों के निर्मल दिव्य स्वरगादी लोकों को प्राप्त होता है। रजोगुण के भढ़ने पर मृत्यू को प्राप्त होकर कर्मों की आसत्ती वाले मनुश्यों में उत्पन होता है, तथा तमोगुण के भढ़ने पर मरा हुआ मनुश्य, कीट, पशु, आदी, मोड, योनियों में उत्पन होता है। श्रेश्ट कर्म का तो सात्विक अर्थात सुख ग्यान और वैराग्यादी निर्मल फल कहा है, राजस कर्म का फल दुख एवं तामस कर्म का फल अज्यान कहा है, सत्व गुन से ग्यान उत्पन होता है और रजो गुन से नी संदे लोब तथा तमो गुन से प्रमाद और सद्व गुण में स्थित पुरुष स्वर्गादी उच लोकों को जाते हैं। अर्जुन बोले इन तीनों गुणों से अतीत पुरुष किन किन लक्षनों से युक्त होता है और किस प्रकार के आचरणों वाला होता है तथा हे प्रभु मनुश्य किस उपाय से इन तीनों गुणों से अतीत होता है शिरी भगवान बोले हे अर्जुन जो पुरुष सत्व गुन के कार्य रूप प्रकाश को और रजो गुन के कार्य रूप प्रवर्ती को तथा तमो गुन के कार्य रूप मोहों को भी ना तो प्रवित होने पर उनसे दुएश करता है और ना नेवरित होने पर उनकी अकांशा करता है जो साक्षी के सैद्रश स्थित हुआ गुणों के द्वारा विचलित नहीं किया जा सकता और गुण ही गुणों में बरत्ते हैं ऐसा समझता हुआ जो सचिदानन गन परमात्मा में एक ही भाव से स्थित रहता है एवं उस स्थिती से कभी विचलित नहीं होता जो निरंतर आत्म भाव में स्थित दुख सुप को समान समझने वाला मिट्टी पत्थर और सुवन्ड में समान भाव वाला ग्यानी प्रिये तथा अप्रिये को एक सा मानने वाला और अपनी निंदा स्थूती में भी समान भाव वाला है जो मान और अपमान में सम है, मित्र और वेरी के पक्ष में भी सम है, एवं संपून आरंभों में करतापन के अभीमान से रहित है, वह पुरुष गुणातीत कहा जाता है और जो पुरुष अव्य भीचारी भक्ती योग के दुआरा मुझको निरंतर भजता है, वह भी इन तीनों गुणों को भली भाती लांग कर सचिदानन गन ब्रह्म को प्राप्त होने के लिए योग ये बन जाता है क्योंकि उस अविनाशी पर ब्रह्म का और अमृत का तथा नित्य धर्म का और अखंड एक रस आनंद का आश्रे मैं हूँ आशा करता हूँ आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी, बने रहे हमारे चैनल के साथ, जै श्री राधा, जै श्री कृष्णा